प्रधान मंत्री से कोई बड़ा पद नहीं होता जिस प्रधान मंत्री पद को मांगने के लिए मोदी जी छादी फाड़ फाड़ा के चिलाते थे बस 56 दिन दे दीजिए 56 इंची सीना देख लीजिए बस एक बार मुझे प्रधान मंत्री बना दीजिए मैं आपका चौकीदार बन के देखाऊंगा उस चौकीदार ने कितनी बड़ी लूट कर दी ये देख लिया ना दोस्तों नमस्कार मैं मनुशकुमा शर्मा एक बार फिर आज आपको लगरा होगा राजिस्थान के उस महां दंगल में जिस दंगल को दंगल बनाकर के पेश किया गया गोदी मीडिया के द्वारा जिसमें बहुत सारे दावे किये गए जिसमें यहां तक दावा कर दिया गया सत्य.com के एक पत्रकार आसुतोष के द्वारा जो आसुतोष सत्य.com से पहले आम आदमी पार्टी के नेता रहे थे उन्होंने एक मांग कर दी कि सचिन पाइलेट को अध्यक्श बना देना चाहिए उनके अंदर कैपिबिलिटी है मीडिया पर आज बहुत कुछ चला इतना कुछ चला मैं आपको बताने सकता कि कितना कितना जूट फैलाया गया गोधी मीडिया के द्वारा गोधी मीडिया का जूट जो खुलासा कर सकूँ तो सबसे पहला जूट ये होगा जो आज शाहनवाज हुसेन ने आरूप लगाया कि राहूल गांदी और प्रेंगा गांदी नहीं चाहते कि उनके मुकाबले का कोई नेता पैदा हो ये दावा खारिश हो जाता है केवल इसी बास से कि 2014 में जब मनमौन सिंग की सरकार आई थी तो मिलन देवड़ा हों चाहें सिंधिया हों चाहें अपने सचिन पाइलेट हों आरपी सिंग हों जो भी जीत के आये थे सांसत राहुल गांधी के जादू से उनको मंत्री पत दिया गया और जब द्वारा चुना हुए तो ये लोग अपनी सीट भी नहीं बचा पाए तो कैसे नेता हैं ये लोग जो आज सचिन पाइलेट के समर्थन में ट्वीट कर रहे हैं एक प्रिंग अदर भी ट्वीट कर रही हैं एक जितिन प्रसाथ कर रहे हैं मिलिंदे वड़ा फॉन नहीं उठा रहे हैं तो भाईया जिनको जाना है जाओ अगर सत्ता की मलाई खाने का इतना शौक है और इतना शौटकट पसंद है तो पहले कुरुबानियों की पार्टी है कांग्रिस पार्टी ये समझ कितना भी गुना कड़ता लेकिन राखुल गांदी प्रदान मंतरी बन गया होता इसी मेडिया की आपती थी लास्त दिरों मर्मोन सिंग के इस्तिवा लेलाने चाहिए न लेकिन राहल गांदी न ऐसा नहीं किया था राहुल गांदी वो ब्यक्ति रहा जो पावर में था जो गांदी परिवार का था जो चाहता वो करता लेकिन उसने नहीं किया और मोधी मेडिया क्या फैला रहा है उस सचिन पालिट के बारे में जो पड़ाई करके आया और सबसे यूबा सांसद बना और सांसत बनने के बाद कांग्रेस पार्टे के टिकेट पर ही उसको केंद्र में लाकर के राज्य मंत्री का दर्जा दिया गया कितना मजाख लगता है आज की मेडिया का ये बहस चलाना कि राहूल गांदी और प्रेंगा गांदी नहीं चाहते कि कोई और यूबा बड़े सचिन पाइलेट भी अपनी सीट हार गए थे लोकसवा में दोहजार उननिस में दोहजार चौदे दोहजार उननिस में थोड़ा कन्फ्यूज वराओं सर करेक्टर लीजेगा दोस्तों क्योंकि जब ये जीत के आए थे तो लगा था कि कुछ आशा ही लेके आएंगे कुछ काम करेंगे वो जमाने और थे शायद पांस साल पहले दोहजार नौ में जीती थी मन्वहन सिंग सरकार शायद मैं गलत बोल गया दोहजार चौदे का बास्ता दे करके आपको मावी मंगता हूँ लेकिन दोस्तो आप खुद ही पताईए जिस राहूल गांधी की बज़े से इनको प्रिसिद्धी मिली और जो राहूल गांधी दिनवार फॉन करते रहे सचिन पाइलेट का एटिट्यूड जो फॉन नहीं उठाता है जब प्रिंगा गांधी मा के सामने अड़ जाती है बड़ा हो या फिर सचिन पाइलेट हो यह सब अपने बाप की प्रश्ट भूमी से जीत के आए इनकी जागे आम कारेकरता भी जीत सकता था लेकिन कांग्रेश रिष्टे निवाना जानती है उसने रिष्टे निवाई इनको टिकेट दिया मंत्री भी बनवाया लेकिन गां दिन दे दीजिए 56 इंची सीना देख लीजिए बस एक बार मुझे प्रधान मंत्री बना दीजिए मैं आपका चौकीदार बनके देखाऊंगा उस चौकीदार ने कितनी बड़ी लूट कर दी यह देख लिया ना लेकिन यहां मोदी की जो भी मीडिया है गोदी यो मीडिया है वो अचानक से सचिन पाइलेट के साथ हो गई है सचिन पाइलेट की खुबिया गिनवा रही है सचिन पाइलेट के बारे हैं बहुत सारी बात कर रही है जबकि अशोग गहलाउत ने कोविड में बहुत अच्छा काम किया सचिन सचिन पाइलेट ने कितना काम किया समझें कि आपका जनाधार भी आधार दो पैसे का नहीं है और आपके नेताओं अभी आधार दो पैसे का नहीं है राहुल गांधी के मतलब मैजिक से जीत तेरे आज उसी राहुल गांधी को गालियां पढ़वा रहे हो शरम नहीं आ रही तुमको काहे के दोस्तो तुम जारे जैसे दोस्त अगर होंगे तो पीठ में छुरे घौंपने बालों की जरूत नहीं होगी ना उनकी जरूत होगी बार दिंदा पार्टी की कांग्रिस को कांग्रिस ही मारती है और कांग्रिस में तुम्हारे जैसे गद्दार सिंधिया हूँ चाहें सचिन पाइलेट हूँ चाहें जितिन प्रसाद हूँ जो भी आज उनके समर्थ हमें ट्वीट कर रहे है, वो हर कांगरेज कारेकरता की नदरों मे उतर रहे हैं कांगरेज कारेकरता तो कभी नहीं मंगता मुख्यमंतरी का पत और केवल फर्ष और कुर्सी लगाने में अपना सौवभागय समझता है लेकिन यहां तो हद कर दी कभी आम कारे करता से सिंधिया महराज मिले कभी आम कारे करता से सजिन पाइलेट मिले अपनी जाती के अलाबा जाती बात को अगर कांगरिस के अंदर बढ़ाबा दिया है तो इन लोगों नहीं दिया है मिलिन देवड़ा हो, चाहे पेपड़ा हो, चाहे ठोपड़ा हो और जितने परसाद बोलते हैं मैं ब्रहामण नेता हूँ ब्रहामण को लिए वहिया क्या किया तुमने बिकास दुबे का एंकाउंटर हुआ विकास दुवे के एंकाउंटर पे क्या आपने सुप्रीम पोर्ट में याज कर डाली अगर आप इतने अच्छे होते तो लल्लू परसाद अजे को ना बनाया जाता प्रदेश का ध्यक्ष आप जबी काम करोगे जब आपको कोई जिम्मेदारी दी जाएगी बिना कोई जिम्मेदारी मिले कोई काम नहीं करोगे पैसे कमाके बैठ गए पैट्रॉल जैसा मंत्रा ले लेके बैठ गए थे पता नहीं कौन कौन से मंत्रा लेके बैठ गए थे आप लोग आपने केबल कांगरिस को चलने का काम किया है क्योंकि कांग्रिस ने आपको वक्त से पहले सक्सेश दे दी और सक्सेश का मंत्र पढ़ा दिया राहूल गांधी ने जिस राहूल गांधी ने प्रिधान मंत्री पत को ठोकर मार दी दोस्तो मोधी मीडिया के खिलाफ ये काउंटर बना सकता था तो बना दिया है अब आपको कितना पसंद आता है कितना नहीं आता है यह आपके उपर डिपेंट करता है जहिन दोस्तों बाते पसंद आई हो तो जरूर शेर कीजएगा एक बात और बता दूँ यहाँ पर सचिन पालेट के लिए आज तक ने एक पोल डाला था जिसमें कहा गया था कि अशोग गहलोद के पक्ष में आया और 12% जो था केवल सचिन गहलोद के पक्ष में आया इतने बड़े जननेता हैं और इतने बड़े जननेता है तो भात बहरते दिंदा पारटी इनको ले जाए अपनी पारटी में और जनता दल भी सामील हो जाए यह बोलकर के कांगरिस उधर कर दो लूए कर दो लूए में